मैं विसाल कुमार और आप देख रहे हो वीम शंन टीवी आज हम आपके बीच बहुजन समाज से जुड़ी हुई तमाम छूटी वड़ी खबरों को लेकर हाजर हुएं एक नहीं बलकि तमाम छूटी वड़ी खबरों को विश्टार से समझाएंगे साथी साथ एक बेहनुदी महतुपूर पर बातचीत करेंगे फिलाल सबसे ज़्यादा जो बड़ी ख़बर है वो भीहीम आर्मी चीव वाजा समाज पार्टी के राष्टी दिश चंदर से खराजाद और बहुजन समाज पार्टी के अदिश मायावती के द्वारा लिये गए एक बहुत ज़्यादा अच्छे और बड़े फैसलित जुड़ी हुई है आप बने रहे हैं इस वीडियो में आखरी तक और इस वीडियो करें जाज जाजा से है तो आई हम आपको सभी ख़बरे विश्टार से एक एक हर के समझाते है सवसे पहली जो बड़ी ख़बर हो वो भीम आरमी के चीवझ पार्टी के रास्टी दिछ चंदर से खराजाद की तरफ से निकल खरा लिये जैसे ही उनको पता चला कि OVC आरच्छण के विना निकाय चुनाब कराने का फैसल लिया है वो सुरू से ही तव से लगातार सरकार के खिलाब भोल रहे हैं और मांग कर रहे हैं कि OVC आरच्छण के विना अगर चुनाब हुआ तो हमें एक बड़ा अंदूल करेंगे और उनका साथ दे वी रहे हैं पर अफसोस की बाद यह है कि हमें आरट्षण की कोई जरूरत नहीं है चंद सेकर राजाव का ट्वीट दिखाने से पहले हम आपको एक कमेंट दिखाना चाहेंगे और वो कमेंट आपको सोचने पर मजबूर कर देगा सबसे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था इंस्टाग्राम पर और उन्होंने कमेंट किया और उनके कमेंट का हम सम्मार करते हैं और आपके बीच भी रखते हैं कमेंट देख लीजी स्कीन पर इसमें आप सब लिखा है आप देख सकते हैं इस तरीके का सब्दों का इस्तिमाल करती हूँ उन्होंने हमसे कहा हम ओवी सी बालों को कोई आरच्छन नहीं चाहिए और ना ही हम ओवी सी वाले औरों की तरह रेली दंगे हक नहीं मांगे हम मेहनत करके खाने वाले हैं अब इनके बैकग्गराउंड के बारें बात करेंगे हलांके हम इनके परिवार आप ना करेंगे हम सर्फ इनके बारें बात करेंगे ना किसी इनकी समाय से मेरी बातों कोई लेना दो नहीं, मैं सिर्फ इनसे ही इनको ही जवाब देना चाहँगा, बहुत कम सब्द हूँ, मैं सिर्फ इनसे इतना ही कहना चाहँगा, कि आपने काई कुम्फ में आरच्छट की कोई ज़रूत नहीं है, हम महनत कर लेंगे, जब तक आपको आरच्छट न इननों ने कियों किया मेरी वीडियो पर जबकि मैं ओवी सिर्फ के हकदकार की बात की थी, वो इसलिए क्यों गाए, क्योंकि एक बावा है मद्द पर्देश के, और उनों की सवाव, उनके बंड़नारे जो होते हैं, उनमें जो पर यानि की जनता जनादर है, उसको खाना प मिला है, पर फिलाल एक मचली गंदी हो, तो पूरे तालाव को गंदी कर देती है, पर यहां बात अलग है, यह यानि कि यह सक्स गंदी बात करने हैं, गलत बात करने हैं, तो इसका यह मतलब नहीं कि पूरे OVC समाज को आरथनी जरूरूद नहीं है, आज भी OVC गरीब दल बात रोकी जा रही है, सुनिल धन्वन्ता जी कि इस तरीके से बड़ी सुरुच्चा के मिच उन्हों ने अपनी बराज गोडी पर चड़ाई थी, तो आज भी इस देश में आरथन की विवस्ता है, हलांकि कहा था कि 10 साल बाद जब दिशा और दिशा बदल जाए, तो यह दसा नहीं बली, और जो 100 वर्सों से 100% हर छेत्र में आरथन ले रहे थे, 1000% आरथन ले रहे थे, उन्होंने ये बविस्ता नहीं बली, इसलिए आय तक ये आरथन लाग हुए, और सरकारे ने अभी नहीं दिया और उनकी राइनीती, गंदी राइनीती चल रही है, और आरथ इसमेंट उस से दूर किया जा रहा है, क्योंकि इन जैसे सक्स पैदा हैं, और इन जैसे सक्स की एक एक कमेंट से 100 लोगों पर प्रिवार पड़ता है, और इस कमेंट को 100 OVC के लोग देखेंगे, तो वो क्या सोचेंगे, समयदार OVC के लिए संगर्थ करना बेहर ही जरूर पर कुछ लोगों की बातों को इग्नोर करके संगर्थ सफल हो सकता है, हमने इनकी बातों का बुरा नहीं माना, और OVC समाज के लिए लगातार हम आवाज उठा रहे हैं, उनके आरचन की बात कर रहे हैं, और चंदर सिकर आजाज की आज आजा समाज पार्टी, चंद सिकर आजा ने साफ हैलान कर दिया, यूपी निकार चुना में बाहजबास सरकार की बदनियती के कारण OVCR अच्छन कतम हो गया, इसके वरोध में दिनांग 31-12-22 आज आज आजा समाज पार्टी कासीरा मुत्तरपादिस के सभी पिछेत्त जन पदों के जिला मुक्याले पर धर् हैं और आज चंदर से कराजार के आभान पर आजा समाज पार्टी वहीम आर्मी के कारकरता जला मुक्याले पर जाएंगे और ग्यापन देंगे और सीधी अपील की जाएगी उस ग्यापन में कि OVC आरच्छन को बाहल किया जाए, OVC आरच्छन के बिना चुनाव ना करा ज तो वहां पर सिर्फ OVC वाले से ही फायट थी उसकी और अब वह अपने से दस गुना तागत वर यानि कि हजारव वर्ष से माला माल जो व्यक्ति था उस व्यक्ति से उसका सामना हुआ तो आप समझ सकते हैं सामना कितना कितना टफ होगा OVC व्यक्ति के लिए तो आप समझ सकते हैं OVC के तमाम साथी चुनाब लड़े या ना लड़े ये भी कोई कंफरम नहीं है क्योंकि जब OVC सीटों को जन्रल मान के चुनाब किया जाएगा तो जन्रल वाले उनको जगह बिलुकुल भी नहीं देंगे और आपको पताई है जगह कहां मिली है 100 साल आज से 100 साल पहले गंदा महला उठाने की जगह OVC समाज दलित पिछणों को मिली हुई थी वो किसी से छपा नहीं है फिलाल मायवती चुनाब की रणीती बनाए हुए मायवती काफी यादा एक्टे मोड़ में कल बैटक की अगली बैटक जो भी होगी उसमें हम आप से बादा करते हम जाएंगे वहाँ क्या एक्ट्वल इस्तति है क्या मायवती कर रही है चुनाब को लेकर वह हम आपको सची रिपोर्ट देंगे और अभी मिशन टीवी चैनल से जुड़ें मायवती नहीं हालांकि कमर कहसली है मायवती एक्टिम मोड में हैं आगे का रणीत रहती है क्या नह सबी जबे फोलो करें आपको बहुजन समाज से जुड़े हुए हर मुद्दे पर बातचीत हम करेंगे और आपके काम की खबर आपकी बीच लेकर आएंगे फिलाल आज की इस वीडियो में इतना ही इस वीडियो करने जाए से अधस्यर इन सभी खबरों पर आपकी क्या रहा है आप अपनी राय कमेंट में देना आप देख रहे हैं भी मिसन टीम